चलिए नेक्स्ट चीज़ देखिए। नेक्स्ट चीज़ मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ, अब आपको ये पता चल गया कि यार एक मिरर हो तो एक इमेज बनेगी, बहुत बढ़िया। दो तीन चीज़ें और बताता हूँ। देखो बहुत मतलब हम कंसाइज बनाएंगे नोट, इतना खतरनाक नहीं, फालतू की चीज़ें नहीं लिखेंगे। हाँ ये चीज़ें आपको आपके जहन में होगी बट सबके जहन में नहीं होगी, इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। कुछ चीज़ें होती है दिमाग में होती है, बाहर निकालने के शब्द कम पड़ते हैं, इसलिए उसका काम मैं कर लेता हूँ आपके लिए। नोट देखिए, मान लो दो मिरर हो, ये रहा, ठीक है जी, M one M two M three, दो मिरर है और कितने एंगल में एक दूसरे से इंक्लाइंड, थीटा एंगल में, ठीक है। Two plane mirrors, two plane mirrors, two plane mirrors are inclined, are inclined at angle theta. दो प्लेन मिरर थीटा एंगल पे इंक्लाइंड है। अब मान लो यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा, कोई भी ऑब्जेक्ट रखा, पॉइंट लिख लो या फिर रख लो, कोई सा भी रख लो। मान लो यहाँ पे मैंने एक ऑब्जेक्ट रखा ए बी, ए बी मेरा क्या है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो नंबर ऑफ इमेजेस फॉर्म, मैंने आपसे बोल लिया कितनी इमेजेस बनेंगी, दो मिरर है ना, फिर हेरा फेरी देखिए तो उसमें नहीं है जोकर वाला सीन, जोकर वाले रूम में चल जाते हैं तो कितनी इमेजेस बनती है उसके बारे में पूछ रहा हूँ मैं आपसे, कितनी इमेजेस बनेंगी यहाँ पे ज़रा बताइए। एक, हाँ सर एक बन सकती है, एक मिरर से एक बनेगी तो दो से दो बन जाएगी, दो बन सकती है, तीन भी बन सकती है, चार भी बन सकती है, पता नहीं कितनी बनेगी। तो आप एक फैक्टर याद रखना, देखो क्या फैक्टर है, 360 डिग्री अपॉन थीटा डिग्री, ये फैक्टर याद रखना। ये फैक्टर अगर आप याद रखोगे तो आपके लिए चीज़ें आसान होगी। क्या होगा देखो, पहला केस, इफ 360 बाई थीटा डिग्री ऑड आ जाए, क्या आ जाए, ऑड आ जाए, क्या आ जाए भैया, ऑड आ जाए, 360 बाई थीटा डिग्री ऑड आ गया तो नंबर ऑफ इमेजेस आपकी इतनी होगी, 360 बाई थीटा ही होगी, ठीक है, नंबर ऑफ इमेजेस इतनी ही है। बट अगर, अगर 360 बाई थीटा आपका इवन आ जाए, क्या आ जाए, इवन, इवन आ जाए भैया, तो आपकी नंबर ऑफ इमेजेस जो होगी इस फैक्टर से एक कम होगी, 360 बाई थीटा माइनस वन, एक फैक्टर कम होगी। ये आप चीज़ें याद रखना, ठीक है। नंबर ऑफ इमेजेस क्या होगी, 360 बाई थीटा माइनस वन, अगर 307 बाई थीटा जो फैक्टर है इवन आ जाए, बट अगर 360 बाई थीटा ऑड आ जाए, 360 बाई थीटा ऑड है तो इमेजेस उतनी होंगी। अब मान लो इसको एक क्वेश्चन आ गया आपके सिंपल सा, ये आप फैक्टर याद रखना कितनी इमेजेस बनेंगी।
मान लो आप पे इन दोनों के बीच में mirror one, mirror two, mirror three ये है, और ये एंगल हो गया नाइन्टी। आपसे बोला नंबर ऑफ इमेजेस निकालो, अरे छोटा बड़ा छोड़ो एन को, ये बोला। तो आप थ्री सिक्सटी बाई थीटा निकालो, थ्री सिक्सटी बाई थीटा कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ बाई थीटा कितने, नब्बे, कितना आ गया, चार आ गया, बोला हाँ ये ना। अभी जीरो से जीरो कटा, नाइन फोर जो थर्टी सिक्स, चार क्या होता है, इवन होता है। तो नंबर ऑफ इमेजेस कितनी आएंगी, एक कम आएगी, चार माइनस एक कितनी, तीन इमेजेस बनेंगी, तीन इमेजेस बनेंगी। अब वो सेम साइज़ के बने ना बने, कैसे बने वो बाद में देखेंगे, बट बनेगी इतनी, नंबर ऑफ इमेजेस होंगी तीन, ठीक है, ये याद रख लिया, गुड। बात करते हैं अब, देखो प्लेन मिरर हो गया, SPHERICAL मिरर की बात करते हैं, SPHERICAL मिरर, ठीक है। तो हम बात करेंगे SPHERICAL मिरर की, SPHERICAL मिरर, SPHERICAL मिरर इसकी बात करेंगे, ठीक है। SPHERICAL मिरर क्या चीज़ है पहले ये देख लेते हैं, है ना। देखो सिंपल सी बात है, एक हम पे ना स्फीयर होता है, यहाँ पे एक SPHERICAL मिरर है, मतलब एक SPHERICAL सरफेस है। इसको कोई भी पार्ट काटेंगे तो उसे आर्क लेंथ या अपर्चर बोलेंगे। भाई ये इसका सेंटर है ओ, ठीक है, और ये आपको पता है इसका रेडियस होगा आर, इसको बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अब देखो तो आर क्या है, आर है radius of curvature, radius of curvature. Definition बना सकते हो, what is radius of curvature, it is the distance of any surface point P, P मान लो ना सर, अभी तुम्हारे क्या जाता है पी मान लो, तो it is the radius of curvature is the distance of any surface point P of a SPHERICAL surface from its centre. Simple सी बात, पी मैंने जानबूझ के लिया है क्योंकि ये बाद में पोल बनेगा, ठीक है। तो it is distance of any surface point P on spherical, देखो SPHERICAL मिरर के अंदर ही है SPHERICAL surface, on SPHERICAL surface it is distance of any surface point P on SPHERICAL surface from its center. किसके सेंटर, इट्स कौन है यहाँ, SPHERICAL सरफेस, ठीक है, याद रखना, बहुत बढ़िया। अब मान लो कि मैंने इसका इतना पोर्शन काट दिया, यहाँ से लेकर यहाँ तक पोर्शन काटा ये, ये मैंने इसका पोर्शन काट दिया। इतने पूरे पोर्शन को अगर मैं इसे ए बोलूँ और इसे क्या बोलूँ, बी बोलूँ, तो ए भी हमारा अपर्चर होता है। क्या होता है? अपर्चर। अपर्चर, अपर्चर क्या होता है? अपर्चर, अपर्चर होता है portion of the spherical surface, बस portion of the spherical surface, portion of spherical surface, बहुत बढ़िया, portion of spherical surface, okay. अब SPHERICAL सरफेस की बात होगी ख़त्म, गोली मारो। अब हमने ये निकाल दिया। सर क्या ये खोखला होगा अंदर से? पता नहीं बेटा, खोखला भी हो सकता है, वैसे भी हो सकता है। अब बस हमें इतने से मतलब है, ठीक है। अब ये SPHERICAL सरफेस नहीं है, ये SPHERICAL अपर्चर है। क्या है? SPHERICAL aperture, spherical aperture, spherical aperture हो गया ये। बस इसको पकड़ो। देखो चम्मच तुम्हारे घर में होता है ये चम्मच, ठीक है। देखो इस वाली सरफेस को, अंदर वाली सरफेस को बोलते हैं बल्जिंग इन, इन बल्जिंग मतलब गड्ढा, अंदर की तरफ गड्ढा, ठीक है। और ये बाहर वाली सरफेस को बोलते हैं bulging out, bulging out, bulging out. अंदर वाली सरफेस को बोलते हैं बल्जिंग इन, बाहर वाली को बोलते हैं बल्जिंग आउट, ठीक है। बल्जिंग इन, बल्जिंग आउट, गड्ढा अंदर गड्ढा बाहर, गड्ढा अंदर गड्ढा बाहर, बल्जिंग इन बल्जिंग आउट। ये वाली क्या होगी? अंदर वाली बल्जिंग इन और बाहर वाली bulging out, bulging in bulging out. ये चीज़ें याद रखना। चलो तो इतनी सारी चीज़ें होगी। अब मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ। देखो जी, इसको मिटा देते हैं। ये चमचा है, चमचा दिख रहा है, चमचा, इसे सीधा कर दिया, यहाँ पे कर दिया सीधा, और इसकी डंडी तोड़ दी, तो ये चमचा ऐसे रह गया, ठीक है, ऐसा, और एक बार ऐसा रह गया। तो चाह रहा हूँ इसे सीधा बना लो, उल्टा बना दो, तुम्हारी मर्जी है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे बना दिया। इन्हीं से मिरर बनाने, तो एक बार मैंने बाहर की तरफ कर दिया पेंटेड ब्लैक, तो रिफ्लेक्शन होगा अंदर, और एक बार अंदर की तरफ कर दिया पेंटेड ब्लैक, तो रिफ्लेक्शन होगा बाहर। तो मैं चाह रहा हूँ रिफ्लेक्शन हमेशा इसी साइड हो, राइट साइड हो, तो इसको मैं उल्टा कर रहा हूँ। देखो इसको मोड़ के ऐसे ले आया, ठीक है, तो इसको हटा के ऐसे कर दिया, ये रहा। क्या दोनों सर एक ही हैं? कहाँ है एक यार? इसमें रिफ्लेक्शन कहाँ होगा जल्दी से बता। रिफ्लेक्शन एट कहाँ होगा? बल्जिंग आउट वाली सरफेस तो पेंटेड ब्लैक है, तो कर्व सरफेस जो है, मतलब जो स्मूथ सरफेस है उसमें होगा रिफ्लेक्शन, तो रिफ्लेक्शन होगा यहाँ बल्जिंग इन वाली सरफेस, अंदर वाली, तो reflection at bulging in, bulging in वाली सरफेस में रिफ्लेक्शन होगा। और जबकि यहाँ कहाँ होगा? यहाँ पे बल्जिंग इन वाली तो कैसी है, पेंटेड ब्लैक है, तो यहाँ बल्जिंग आउट वाली सरफेस में होगा। यह है reflection at bulging out, बल्जिंग आउट, बल्जिंग आउट, यहाँ पे बल्जिंग आउट वाली सरफेस में रिफ्लेक्शन होगा। अब अगर इतनी बातें आपने कह दी है सर तो जल्दी बताओ, अब वेट नहीं होता। तो देखो यार सिंपल सी बात यह है कि आप ये देखो, मान लो यहाँ से दो रे आती, दो रे आती, तो उन्होंने होना क्या था, बाहर थोड़ी चली जाती, ऐसे भी नहीं मुड़ती, अंदर कोई आती ऐसे, ये तो दो रे ऐसी आई और अंदर को मुड़ गई, मतलब इन्हें इसने किसका काम करा, दोनों को जोड़ने का काम करा। ऐसे आई थी रे फिर जोड़ दी, ऐसे आई थी रे फिर जोड़ दी, तो इसने करा जोड़ने का काम। किसने क्या काम करा, जोड़ने का, इसने करा जोड़ने का काम। इस वाली मिरर की सरफेस ने जोड़ने का काम करा। तो ये मिरर सरफेस बन गई ना। अब ये अपर्चर नहीं है क्योंकि मैंने प्रिंटेड ब्लैक कर दिया। और इसने क्या काम करना था, इसने काम करना था तोड़ने का। तो यहाँ पे आती तो ये टूट जाती है ऐसे, यहाँ पे आती है टूट जाती, ऐसे आती ऐसे चले जाती, ऐसे आते ऐसे चले जाते, ऐसे आते ऐसे चले जाते। बट मानना तो है कहीं तो मिलेगी तो पीछे बना देंगे। अब एक चीज़, इसने काम करा तोड़ने का, इसने काम करा तोड़ने का, किसने वाले ने, नीचे वाले ने तोड़ने का काम करा, ऊपर वाले ने जोड़ने का काम करा। जोड़ने का काम मिरर में करता है कॉनकेव। कौन करता है, कॉनकेव, याद रख लेना। जोड़ने का काम मिरर में कौन करता है, कॉनकेव करता है। तोड़ने का काम मिरर में करता है कॉन्वेक्स। हाँ लेंस में उल्टा हो जाता है, लेंस मतलब दिमाग में, अभी मिरर है, ठीक है। जोड़ने का काम कौन कर रहा है यहाँ पे, कॉनकेव कर रहा है, कॉनकेव, ठीक है, कॉनकेव। केव मतलब गुफा, देखो गुफा जैसी बन रही ना, वही चीज़ है, कॉनकेव। और तोड़ने का काम यहाँ कौन कर रहा है, कॉन्वेक्स, ठीक है। बल्जिंग आउट सरफेस में रिफ्लेक्शन, अगर सारा देखोगे तो दिक्कत हो जाएगी। पहले देखो रिफ्लेक्शन कहाँ हो रहा है, यहाँ पे बल्जिंग इन वाली सरफेस में हो रहा है, जोड़ने का काम कर रहा है तो कॉनकेव है। यहाँ रिफ्लेक्शन कहाँ हो रहा है, बल्जिंग आउट वाली सरफेस में हो रहा है, तोड़ने का काम कर रहा है तो कॉन्वेक्स है। यहाँ असली में, यहाँ पे रियल में इंटरसेक्शन हुआ, रियल में इंटरसेक्शन हुआ रेस का, ध्यान से देखो, रियल इंटरसेक्शन हुआ रेस का। चीज़ें जोड़ रहा हूँ ना, तुम्हें क्या मतलब है, देखते रहो बस। इसे छोड़ो, हटाओ इसे, इसका तो काम हो गया ना। यहाँ देखो, यहाँ पे क्या हुआ, असली में इंटरसेक्शन हुआ रे का, देखो यहाँ पे, और यहाँ पे हुआ कहाँ, यहाँ पे तो डाइवर्ट होगी, यहाँ पे अपीयर हुआ, क्या हुआ, अपीयर। तो अपीयर इंटरसेक्शन ऑफ रेज या रेज अपीयर टू इंटरसेक्ट, ऐसे भी बोल सकते हैं। असली में नहीं हुआ, बस अपीयर हुई, माना गया, अपीयर इंटरसेक्शन ऑफ रेज, ठीक है भैया, इतना आया समझ में। तो यार देखो यहाँ रियल हुआ और यहाँ अपीयर है, अपीयर मतलब वर्चुअल, क्या हुआ, वर्चुअल। तो देखो सारी चीज़ें देखो खुल के कैसे आ रही हैं, हमने थोड़ी कुछ करा, खुद आ रही हैं, बहुत बढ़िया। अभी और चीज़ें आपको पता चलेंगी, कोई बात नहीं, अभी ये चीज़ देख लो।
ठीक है भैया, गुड, ये आपने चीज़ें देख ली। अब क्योंकि कोई चीज़ जोड़ती है, जोड़ती मतलब जोड़ने को बोलते हैं कन्वर्ज होना। क्या होना? कन्वर्ज होना। तो कन्वर्ज मिरर कौन है? कॉन्केव है, क्योंकि वो जोड़ने का काम कर रहा है। वहाँ पे असली में इंटरसेक्शन हुआ और कॉन्केव में reflection at the bulging in होता है सरफेस में। अब यहाँ पे तोड़ने का काम हुआ, ठीक है, तो ये आपकी कॉन्वेक्स होगी, तोड़ने का काम है, तो इसको हम डाइवर्ज बोलेंगे, डाइवर्जिंग मिरर, डाइवर्जिंग मिरर। वो है कन्वर्जिंग मिरर और ये कौन सा है? डाइवर्जिंग मिरर है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। वो है कन्वर्जिंग मिरर और ये है डाइवर्जिंग मिरर। क्लियर है इतना? गुड, चलो बहुत बढ़िया। मैं आपको दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ। अब तो गैप बना सकते हैं ना यहाँ पे, ठीक है। कुछ चीज़ें याद रखना कि जो रियल या कॉन्केव मिरर है उसमें real as well as virtual image form होती है, real as well as virtual image form होती है, दोनों होती है। छः केस आते हैं, कौन कौन से? एक बार पोल और फोकस के बीच में, एक बार फोकस में, एक बार फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में, एक बार सेंटर ऑफ कर्वेचर में, एक बार सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे और एक बार इन्फिनिटी में। तो यहाँ पे real as well as virtual image form होती है, ठीक है भैया, दोनों होती है। अब एक चीज़ आएगी यहाँ पे आगे, मैग्नीफिकेशन क्या होती है? Height of image upon height of object या minus V by U, object image distance upon object distance, वो बात की बातें हैं। अभी बस ये देख लो, मैग्नीफिकेशन पॉजिटिव भी है और यहाँ पे नेगेटिव भी है, ठीक है। ये चीज़ें, कुछ चीज़ें ऐड कर लेते हैं ना पहले से। यहाँ पे क्या है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ वर्चुअल इमेज बनेगी, वर्चुअल इमेज असली में नहीं बन रही ना, अपीयर हुई, इसलिए वर्चुअल इमेज फॉर्म होगी। अगर असली में इंटरेक्शन होता तो रियल इमेज बनती। तो यहाँ पे वर्चुअल इमेज फॉर्म होगी और वर्चुअल इमेज के लिए मैग्नीफिकेशन हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव होता है। क्या होता है? पॉजिटिव। कुछ और चीज़ जोड़नी है तो इसे एम वन एम टू बोल लो, अपन को कुछ नहीं जाता। इसको भी क्या बोल सकते हैं? एम वन और ये एम टू। साफ दिख रहा है तो लिख लीजिए, साफ दिख रहा है तो लिख लीजिए। क्लियर इतना? गुड। चलिए, इतनी सारी चीज़ें अगर आपकी हो गई हैं तो ज़रा मैं आपको अब कुछ चीज़ें बताते चलूँ कि फोकस क्या चीज़ होती है, ठीक है। तो मैं एक आइडियली कॉन्केव मिरर मान लेता हूँ, चाहे आप कॉन्वेक्स से भी बोल सकते हैं वो बातें, पर मैं कॉन्केव से मान के चलता हूँ, ठीक है। ये तो यहाँ पे बनाए मैंने, आप भी बना लीजिए एक कॉन्केव मिरर। कोई चीज़ होगी पोल, कोई चीज़ होगी फोकस, कोई चीज़ होगी सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। अभी के लिए ऐसे ही बना दिया मैंने। सबसे पहले बात करते हैं फोकस की। और सबसे मेन बात तो सर आप भूल ही गए, हमें इतनी बातें बता रहे हो। ये जो इमेजिनरी आपने एक्सिस बताई, इसी का नाम भी तो कुछ होगा। तो ये जो इमेजिनरी एक्सिस है, इमेजिनरी एक्सिस joining pole focus and centre of curvature. इतना तो तुम्हें पता है, pole focus centre of curvature इन्हें कहते हैं। तो imaginary axis joining pole focus and centre of curvature is called, क्या बोलते हैं इसे, क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस, इसे बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, याद रखना। अच्छा आओ फोकस, फोकस क्या है यार? फोकस दोनों के लिए हम बोल सकते हैं। Focus is a point, focus is a point in the principal axis, principal axis, ठीक है। Focus is a point in the principal axis, पहले तो बात यह है। चलो फोकस देखो एक ऐसा पॉइंट है कि अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो निश्चित ही है वो रिफ्लेक्शन के बाद फोकस से पास होगी। कि अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है तो निश्चित ही है एक वो इमेजिनरी पॉइंट से पास होती है जिसे बोलते हैं फोकस। या उल्टा, अगर उस इमेजिनरी पॉइंट से कोई रे जा रही है तो वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। ये डेफिनेशन है। प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो रिफ्लेक्शन के बाद इसी इमेजिनरी पॉइंट जिसे हम फोकस बोल रहे हैं उससे पास होगी, या अगर फोकस से जा रही है तो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। हालांकि मैं आपको दो चीज़ें बताना चाहूँगा यहाँ पे। पहला, फोकस होता क्या है, एक पॉइंट होता है इन द प्रिंसिपल एक्सिस। अब देखते हैं सबसे पहले in terms of concave, concave के टर्म में क्या है, कॉनकेव के टर्म में क्या है। फिर कॉनकेव के टर्म में आपको पता है कॉनकेव में जो ये चीज़ बनाई है, पहले तो आप कॉनकेव में ना यही बनाना है ना, यह फिर मैं आपको कॉन्वेक्स में बताऊंगा, पहले कॉनकेव में बनाना ये। तो कॉनकेव के टर्म में देखो क्या है, आपको पता है कॉनकेव में असली में इंटरेक्शन हो रहा है, मजाक की बात तो है नहीं, अपीयर तो हो नहीं रहा, असली में इंटरेक्शन हो रहा है। तो in terms of concave real focus होता है, असली का फोकस होता है, रियल फोकस, ठीक है। तो रियल फोकस के लिए देखो आप डेफिनेशन क्या है, it is an imaginary point, it is an imaginary, I M G लिख लेता हूँ, आप पूरा लिख लेना इमेजिनरी, ठीक है, पूरा लिखना है, इसे बाद में मुझसे मत कहना कि इमेज लिखा हुआ है कि इमेजिनरी है, इमेजिनरी है ये, इमेज नहीं है। तो it is an imaginary point, point तो इमेजिनरी है, पॉइंट तो इमेजिनरी है ना, असली का थोड़ी है कि छाप रखा उसमें मोहर है, तो इमेजिनरी पॉइंट। तो it is an imaginary point at which if any ray is parallel to principal axis, तो it is an imaginary point at which, जिस पे if any ray is parallel to principal axis after reflection, will pass through, will actually pass, actually, actually लिख लेंगे, एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है, अपीयर नहीं हो रही, असली में हो रही है, एक्चुअली पास थ्रू इट, असली में पास हो रही है इससे, ये बात है, ठीक है। तो रियल फोकस है कॉन्केव मिरर के लिए, क्या है कॉन्केव मिरर के लिए असली में फोकस है, ये रियल में है क्योंकि यहाँ पे जो लाइट रेज हैं असली में पड़ती हैं, ठीक है। तो it is a real focus, it is an imaginary point, imaginary तो पॉइंट है ही, at which if any ray is parallel to principal axis, अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो, पैरेलल हो, तो रिफ्लेक्शन के बाद इसी पॉइंट से एक्चुअली में पास करेगी, ये है। या it is an imaginary point, it is an imaginary point at which if any ray is passes through it, if any ray actually passes through it, असली में इससे पास करे, any ray actually passes through it, कोई भी रे अगर असली में इससे पास करेगी, that after reflection, after reflection became, became parallel to principal axis, reflection के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस की क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। ये बहुत मेन बात है, ठीक है। ये दो बातें आप याद रखेंगे कि क्या है। कॉन्केव मिरर के लिए फोकस एक पॉइंट है प्रिंसिपल एक्सिस में, बट वो असली में होगा, रियल फोकस होगा। और कुछ ऐसी बात है कि अगर कोई रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो तो रिफ्लेक्शन के बाद वो इसी इमेजिनरी पॉइंट से असली में, एक्चुअली में पास होगी, या अगर वो इससे पास हो रही है असली में, एक्चुअली में, तो बाद में जाके रिफ्लेक्शन के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस की क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। ये अब बात करते हैं in terms of convex mirror. ध्यान से देखना है, दूसरी चीज़ है, दूसरा लिख लेते हैं in terms of convex mirror. Convex mirror बनाते हैं, इसे छोड़ो, गोली मारो। कॉन्वेक्स मिरर बनाया, ये बना दिया कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, ये हो गया, ये हमारा कॉन्वेक्स मिरर है, ठीक है भैया, ये हमारा कॉन्वेक्स मिरर है। अब हुआ क्या, ध्यान से देखो हुआ क्या भैया, इसका सिंपल सी बात है, पोल तो यहीं बनेगा, फोकस इधर ही बनेगा, एक फोकस उधर भी बना सकते हो, सेंटर ऑफ कर्वेचर भी उधर बना सकते हो। पहले मैं बता दूँ होगा क्या, कोई पैरेलल रे आएगी, कॉन्वेक्स का काम तो डाइवर्ज करने का है, करेगा वो डाइवर्ज ही। कोई रे अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी तो डाइवर्ज होगा, बट इमेज असली में बनती है, तो बनती कैसे, ये पीछे मीट करेगी, ऐसा माना जाएगा, अपीयर होगा, अपीयर, वर्चुअली अपीयर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका फोकस ये हो गया। अब क्या रे, सिंपल सी बात बताओ, कॉन्वेक्स मिरर में क्या रे असली में मिली? नहीं, अपीयर हुई। असली में कब मिलते? जब डार्क होता है, एकदम दिखता। अभी तो सर ने दिखाया ही नहीं, तो अभी तो अपीयर हो रही है, तो मतलब इसका रियल फोकस नहीं है, वर्चुअल फोकस है, याद रखना। कैसा फोकस है? वर्चुअल फोकस है। कैसा फोकस है? वर्चुअल फोकस है। कॉन्वेक्स मिरर के टर्म्स में कैसा फोकस है? वर्चुअल फोकस है, ठीक है। अब बस बना लेंगे, it is an imaginary point at which if any ray is parallel to principal axis after refraction will appear, appear आएगा, अपीयर असली में नहीं हुआ, अपीयर हुआ, appear to pass through it. कि अगर कोई रे आ रही होगी, वैसे तो वो डाइवर्ज हो जाएगी, बट ऐसा अपीयर होगा कि वो फोकस से पास करी। या सिंपल सी बात, उल्टा, ये सारे डायग्राम बनाने हैं। अगर मान लो ऐसा लगे कि वो ऐसे आ रही होगी, ठीक है, ऐसे आ रही होगी, ऐसे आ रही होगी, ठीक है, ऐसे आ रही होगी, ऐसे, तो रिफ्लेक्शन के बाद वो क्या हो जाएगी? पैरेलल हो जाएगी। ऐसे आ रही थी बट बाहर नहीं जा पाई, पहले ही क्या हो गई? पैरेलल हो गई, ये याद रखना। तो it is an imaginary point at which if any ray actually नहीं, appear to, appear to, appear to, appear to passes through it after reflection became parallel to principal axis. बहुत बढ़िया, इतनी चीज़ें याद रख लेना, गुड। अब यहीं पे बता देता हूँ, फोकस पता चलिए तो फोकल लेंथ क्या होती है। फोकल लेंथ क्या है? फोकल लेंथ से पहले यार तुम तो जान ही खा जाओ, खा जाओगे। फोकल लेंथ से पहले तुम्हें पोल बताना पड़ेगा। पोल इज, पोल क्या होता है? जस्ट मिड सेक्शन या mid point of aperture of mirror, mid point of aperture of mirror. Aperture मतलब साइज़ होता है, ठीक है। तो मिरर का जो भी साइज़ है, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक है, उसका मिड पॉइंट होता है पोल, बस इतना याद रखना। और ये असली चीज़ है, pole is the mid point of aperture of mirror, mirror के अपर्चर का मिड पॉइंट है। अब फोकल लेंथ देखो, फोकल लेंथ क्या है? Focal length is the distance, और कैसे डिस्टेंस? हॉरिजॉन्टल, क्योंकि तुम लोग में से कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं कि वर्टिकल हाइट को भी डिस्टेंस ही मानते हैं। तो फोकल लेंथ क्या है? Horizontal distance between pole and focus, pole और फोकस के बीच का, फोकस को कैपिटल एफ बोलते हैं, याद रखना, पोल को कैपिटल पी बोलते हैं, उनके बीच की लेंथ है, ठीक है। पोल और फोकस के बीच की क्या है? लेंथ है, ठीक है। Horizontal distance between pole and focus, जैसे ये चीज़ हो गई, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या? फोकल लेंथ, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम साइन कन्वेंशन देखेंगे, रिलेशन देखेंगे, चैप्टर को ख़त्म करा जाएगा। अब इतना देख लो, आपको फोकस पता चला, पोल पता चला, और फाइनली क्या पता चला? फोकल लेंथ पता चली। क्लियर है इतना? गुड, शाबाश।
अच्छा, फोकल लेंथ उसकी कैसे बनेगी सर कॉन्केव मिरर की? तो उसकी भी क्या है, उसमें रियल बनेगी फोकल लेंथ। फिर साइन कन्वेंशन बताऊंगा तो और क्लियर हो जाएगा। मान लो ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये ऐसा है आपका M one M two concave mirror, ये ऐसा है ना, बल्जिंग इन सरफेस में होगा रिफ्लेक्शन, फोकस यहाँ बनेगा, पोल यहाँ बनेगा, ये हो जाएगी फोकल लेंथ, ठीक है। ये आपकी क्या हो जाएगी, फोकल लेंथ हो जाएगी। क्लियर, गुड। यही चीज़ें देखनी है बस आगे, इतना पढ़ लेना पहले, बाकी कल देखेंगे। चलिए पढ़ते रहिए ऐसे ही। Thank you. कैसे हो saathiyon, जैसे कि पिछली बार हम लोगों ने रिफ्लेक्शन में मिरर के बारे में पढ़ा था, कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, साथ में प्लेन मिरर भी आप लोगों ने पढ़ लिया था। अब हमें क्या करना है, अब मेनली हमें साइन कन्वेंशन देख लें फॉर मिरर। मिरर के लिए हम लोगों को साइन कन्वेंशन समझने हैं कि क्या होता है, ठीक है। वो समझ लोगे तो आगे की ज़िंदगी आसान है। तो देखो ज़रा, हमें पढ़ना है साइन कन्वेंशन के बारे में। Sign convention, convention for mirrors, mirrors के लिए साइन कन्वेंशन देखने हैं। देखो मिरर के लिए साइन कन्वेंशन कोई बड़ी बात नहीं है, आप अच्छे से समझ सकते हो, कोई बात नहीं। अगर आपको थोड़ी बहुत मैथ आती है, मैथ में चार क्वाड्रेंट होते हैं और दो एक्सिस होती हैं, इसे बोलते हैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस, यहाँ पे सारे डिस्टेंस पॉजिटिव होते हैं। ये होती है नेगेटिव एक्स एक्सिस, यहाँ पे सारे डिस्टेंस नेगेटिव होते हैं। ये होती है positive Y axis plus Y, यहाँ पे सारी हाइट पॉजिटिव होती है। ये होती है नेगेटिव वाई एक्सिस और यहाँ पे सारी डेप्थ या गहराई नेगेटिव होती है। बस साइन कन्वेंशन यही है। अगर आपने इसे समझ लिया तो आपने सब चीज़ समझ ली। फिर देखिए कैसे, मान लो कि मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से कोई मिरर लगाया, ये लो कौन सा मिरर है ये, बल्जिंग इन वाली सरफेस में रिफ्लेक्शन होना है, तो ये कॉन्केव मिरर है, ठीक है। अब ये होगी हमारी प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। आप चाहे तो इसे डॉटेड लाइन से भी बना सकते हो, ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। तो मैं इसे पी बोल लेता हूँ, इसे पी डैश बोल लेता हूँ। तो पी पी डैश हमारी है प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस ये हॉरिजॉन्टल होती है, ठीक है। अब दो तीन बातें मैं आपको बताऊं। ये देखिए, ये कौन से साइड है, राइट साइड, और ये कौन से साइड है, लेफ्ट साइड। अब एक चीज़ समझिए, अगर यहाँ पे मिरर नहीं होता और यहाँ से अगर कोई ऑब्जेक्ट होता, मान लो यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है, ये रहा ए बी, ठीक है, सीधा नहीं है ये, सीधा बना लेना यार थोड़ा। ये हमारा ऑब्जेक्ट है ए बी, ए बी हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है, ए बी हमारा है ऑब्जेक्ट, ठीक है भैया।
अब एक सिंपल सी बात है, अगर इस ऑब्जेक्ट ने कोई रे छोड़ी होती और यहाँ कोई मिरर नहीं होता तो वो उस रे ने आगे चले जाना था। अगर यहाँ पे कोई मिरर नहीं होता तो उस रे ने कहाँ चले जाना था, आगे। बहुत बढ़िया, आगे जाती वो, क्योंकि कोई उसे रोकने वाला था नहीं। अगर ये मिरर नहीं होता तो उस ऑब्जेक्ट से जो रे निकली लाइट की, उसे कोई रोकने वाला नहीं था। तो जब रोकते नहीं है तो उस चीज़ को हम कन्वेंशनली बोलते हैं पॉजिटिव। मतलब जब तक कोई मिरर नहीं लगा तो लाइट ने आगे ही जाना था, तो राइट साइड हमेशा होगी पॉजिटिव। किस वे में बात कर रहा हूँ मैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस के वे में बात कर रहा हूँ कि अगर यहाँ पे मिरर नहीं होता तो लाइट ने सीधा आगे चले जाना था, उसे रोकने वाला कोई नहीं था, तो राइट साइड को लेंगे पॉजिटिव। अब एक सिंपल सी बात है, देखो एक्स एक्सिस के राइट साइड भी क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पे भी राइट साइड क्या है, पॉजिटिव है, इसलिए समझा रहा था मैं आपको इसके टर्म्स में। अब एक दूसरी बात है कि यहाँ पे मिरर लग गया और मिरर की वजह से लाइट को जाना आगे था, बट वो रुक गई, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है, रिफ्लेक्ट ही होगी या तो अंदर, और अगर कॉन्वेक्स डालेंगे तो ऊपर को निकल जाएगी, या तो कन्वर्ज होगी या तो डाइवर्ज होगी, पर रुकेगी तो ज़रूर, आगे तो नहीं बढ़ेगी। एक बार रियलिटी में इस साइड बैक मतलब फ्रंट साइड मिल जाएगी और एक बार अपीयर होगी पीछे मिलने को, बट रुक तो जाएगी। रुकना मतलब हो गया गंदा काम, राइट मतलब होता है अच्छा, राइट मतलब होता है अच्छा, अच्छा मतलब पॉजिटिव, एक्स एक्सिस का पॉजिटिव डिस्टेंस हॉरिजॉन्टल वाला पॉजिटिव ही होता है। अब आपने मिरर लगा दिया तो लाइट क्या होगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, मतलब रुक जाएगी, वो आगे नहीं जा पाएगी। तो आपने गंदा काम करा, तो गंदा काम हमेशा होगा नेगेटिव, क्या होगा, नेगेटिव, ठीक है। राइट काम मतलब पॉजिटिव, लेफ्ट काम मतलब नेगेटिव। इसको हम एक और चीज़ लिख सकते हैं, ये देखिए ये मिरर यहाँ पे रिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है, तो ये फ्रंट है मिरर का, तो फ्रंट जो होगा मिरर का, फ्रंट ऑफ मिरर, उसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस उसको आप लोगे नेगेटिव, फ्रंट वाले को, सामने वाले हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस को क्या लोगे, नेगेटिव। और जो बैक ऑफ द मिरर होगा, बैक ऑफ मिरर, मिरर का जो बैक है, पीछे का हिस्सा जहाँ पॉलिश सरफेस है, उसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगा, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, उसे आप लोगे पॉजिटिव, ठीक है। फ्रंट वाले को नेगेटिव, राइट वाले को पॉजिटिव। अब कोई अनोखा ही प्लेनेट या कोई इंसान ही होगा जो ऑब्जेक्ट को फ्रंट में नहीं रखेगा और बैक में रखेगा, वो सबसे बेवकूफ़ होगा। ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ रखा जाता है, फ्रंट में रखा जाता है। तो object is always place in front of mirror, object को हमेशा हम मिरर के फ्रंट में रखेंगे, सामने ही रखेंगे। तो उसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होगा, मान लो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस सारे पोल से मेज़र करने, ठीक है, ये पोल है, पोल। अब ये देखो पी पी डैश नहीं, फिर इसे कुछ और बना लेते हैं, तो इसे मैं मान लेता हूँ एक्स डैश और एक्स, ठीक है भैया, एक्स डैश और एक्स, तो एक्स एक्स डैश आपकी प्रिंसिपल एक्सिस हो गई, ठीक है, ये आप चेंज कर लेना। अब जो पोल है, पोल के ऑब्जेक्ट से दूरी हमेशा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस यू होगा और यू हमेशा ही नेगेटिव होगा, ये आप बात याद रखना, क्योंकि ऑब्जेक्ट को हमेशा ही हम मिरर के सामने रखेंगे तो उसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मतलब उसका यू, वो ऑलवेज नेगेटिव होगा, ऑलवेज नेगेटिव होगा, ठीक है। और कोई पागल ही इंसान होगा, कोई पागल ही इंसान होगा कि जो ऑब्जेक्ट को सीधा ना खड़ा करे, उल्टा सड़ खड़ा करे। आप पागल हो, आप क्या सर ज़मीन में रखोगे और पैर ऊपर रखोगे? नहीं ना, आपके पैर ज़मीन में होंगे, सर हवा में होगा, वही चीज़ है। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, देखो यहाँ पे एक्स एक्सिस पॉजिटिव है तो राइट वाली साइड क्या है, पॉजिटिव, मतलब मिरर के बैक में क्या है, पॉजिटिव, सामने क्या है, नेगेटिव, लेफ्ट में क्या है, नेगेटिव। अगर प्रिंसिपल एक्सिस के राइट में क्या होगा, पॉजिटिव, प्रिंसिपल एक्सिस के लेफ्ट में क्या होगा, नेगेटिव। प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखा किसी को, मतलब उसके पैर प्रिंसिपल एक्सिस में पड़े तो ऊपर वाली हाइट पॉजिटिव और नीचे वाली हाइट क्या होगी, नेगेटिव। क्लियर है इतना? ऊपर वाली हाइट क्या है, पॉजिटिव, नीचे वाली हाइट क्या है, नेगेटिव। एक्स की पॉजिटिव एक्सिस हो जाएगी पॉजिटिव, मतलब मिरर के पीछे साइड राइट साइड क्या होगा, पॉजिटिव, मिरर के सामने क्या होगा, नेगेटिव, है ना। बैक ऑफ द मिरर होगा negative, front of the mirror होगा पॉजिटिव। मिरर से ऊपर हाइट में पॉजिटिव होगा, मतलब वाई एक्सिस पॉजिटिव होगी और मिरर से नीचे नेगेटिव होगा। क्लियर है इतनी बातें? तो अगर यहाँ हम प्रिंसिपल एक्सिस लिखें पी ए, पी ए से इधर मुड़े, प्रिंसिपल एक्सिस से इधर मुड़े तो पॉजिटिव है, प्रिंसिपल एक्सिस से इधर मुड़े तो नेगेटिव है, ठीक है। राइट मतलब पॉजिटिव हो गया, यहाँ लिख लेते हैं। प्रिंसिपल एक्सिस से आगे मुड़े मतलब राइट को गए, राइट को तो पॉजिटिव, लेफ्ट को गए तो नेगेटिव, ऊपर को गए अप को तो पॉजिटिव और नीचे को गए डाउन को तो आपका आ जाएगा नेगेटिव। अब यहाँ पे कभी गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए, X Y plus X minus Y minus, ठीक है, X Y plus X minus Y minus. Principal axis से इधर राइट में पॉजिटिव, लेफ्ट में नेगेटिव, ऊपर पॉजिटिव, नीचे नेगेटिव। राइट और लेफ्ट में आते हैं हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, क्या आते हैं, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस। और अप और डाउन में आती हैं हाइट्स, क्या आती हैं, हाइट्स। अब एक सिंपल सी बात है, इतनी सारी चीज़ें आपने लिख ली हैं, ये फ्रंट ऑफ द मिरर में negative, back of the mirror में positive, front of the mirror मतलब हो गया left, back of the mirror मतलब राइट, ठीक है। अब थोड़ा मैं हाइट के बारे में बताता हूँ और ऑब्जेक्ट के अंदर ही लिखेंगे वो चीज़ें। तो देखो हमें पता चला ऑब्जेक्ट हमेशा मिरर के कहाँ रखा जाएगा, सामने। तो यहाँ पे तो गंदा काम हो रहा है, यहाँ पे लाइट को रोकते हैं, तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस इसका नेगेटिव होगा and object always object is stand erect, सीधा खड़ा करेंगे जब तक हम सिंपल सी फिजिक्स पढ़ेंगे, सिंपल सी ऑप्टिक्स पढ़ेंगे, तो हम इसे सीधा ही खड़ा करेंगे। हालांकि बेस यही बनाते हैं, सीधा ही खड़ा करेंगे, आप सीधा सीधा सीखो, उल्टा खुद समझ में आ जाएगा, ठीक है। कभी अगर ऑब्जेक्ट को उल्टा रखा तो वो खुद आ जाएगा। तो always object is stand erect, therefore its vertical height is positive. Its vertical height, जो इसकी वर्टिकल हाइट होगी, मतलब जिसको हम एच वन बोल लेते हैं या बहुत से लोग ओ बोलते हैं, ओ, ठीक है, वो क्या होगी, पॉजिटिव होगी। क्या होगी, पॉजिटिव, ठीक है, पॉजिटिव होगी। इतनी बातें याद है, ठीक है। तो अगर इसकी हाइट यहाँ पे एच वन होती, या जिसे हम ओ बोलते हैं, या तो एच वन या तो ओ, वो क्या होती है, पॉजिटिव। ये तो एक तरह का कांस्टेंट ही है। ऑब्जेक्ट सामने ही रखा जाएगा मिरर के तो उसका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस क्या है, यू, वो होगा नेगेटिव। और अगर उसे हमने कैसे रखा, इरेक्ट रखा, इरेक्ट ही रखते हैं, तो उसकी वर्टिकल हाइट भी क्या होगी, पॉजिटिव होगी। इतनी आपको बातें याद रखनी है, क्लियर इतना, शाबाश। अब यहाँ पे देखो एक चीज़, सेम सी चीज़ यहाँ पे और देखो, देखो सिंपल सी बात। अब मैंने काफ़ी चीज़ें हटा दी यहाँ से, जैसे ये ऑब्जेक्ट हटा दिया यहाँ से, ये ऑब्जेक्ट हटा दिया, पॉजिटिव नेगेटिव हम सबको पता है, ये हमारी प्रिंसिपल एक्सिस है, ये पोल है। अब आप ध्यान से देखो एक चीज़, क्या इमेजेस के बारे में बात करते हैं। इमेज, इमेज, ठीक है, इमेजेस दो तरह की बनती है, एक बनती है रियल जिसके साथ आते हैं इन्वर्टेड, और एक आता है वर्चुअल जो बनती है इरेक्ट, वर्चुअल और इरेक्ट, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से देखो, मान लो यहाँ पे कोई एक इमेज बन गई, ये अगर सामने मिलेगी मतलब ये क्या हमारा फ्रंट है और वो क्या हमारा बैक। तो एक बात ध्यान से रखना है, एक बात समझ में, फ्रंट में हमेशा जो इमेज बनेगी जिसको हम आई बोलते हैं इमेज, वो हमारी कैसे बनेगी, रियल बनेगी और इन्वर्टेड बनेगी, रियल बनेगी और इन्वर्टेड बनेगी। और अगर पीछे बनेगी रियल एंड इन्वर्टेड मतलब कैसी बनेगी, एक तो रियल बनेगी और उल्टी बनेगी। अगर ऑब्जेक्ट आपका ऐसा रखा हुआ है ए बी, ए बी अगर ऑब्जेक्ट ऐसा है तो ये जो इमेज बन रही है इन्वर्टेड बन रही और इन्वर्टेड है, ठीक है, ये इमेज है, है ना, तो इमेज है इन्वर्टेड एंड रियल, तो यहाँ पे लिखेंगे रियल एंड इन्वर्टेड। बच्चों कंफ्यूज मत होना, यहाँ का आई क्या है, इन्वर्टेड है, और ये I M G लिख लो, ये इमेज है, ठीक है। तो सामने बनेगी फ्रंट ऑफ द मिरर, तो वो होगी रियल एंड इन्वर्टेड। तो इमेजेस कॉनकेव के लिए, कॉनकेव के लिए रियल एंड इन्वर्टेड जो इमेज है, या सिंपली मिरर के लिए भी क्या होगा, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनेगी फ्रंट में, फ्रंट ऑफ मिरर में बनेगी। इसके लिए देखो मैं दो चीज़ बता देता हूँ आपको यहीं पे। देखो एक तो क्या है, अगर हम इमेज की हाइट बोलें, इमेज की हाइट एच टू बोल लें या हम आई ही बोल लें, ठीक है, या तो एच टू बोलो या आई बोलो, तो देखो वो कहाँ है, प्रिंसिपल एक्सिस के डाउनवर्ड है, वर्टिकली, वर्टिकली डाउनवर्ड है, डाउनवर्ड है, डाउनवर्ड के लिए नेगेटिव आएगा। तो जो एच टू है मतलब इमेज की हाइट, या जिसे हम ओ, ओ नहीं आई बोलते हैं, वो कैसी आ रही है, वो नेगेटिव आ रही है। कैसी आ रही है, नेगेटिव आ रही है। इतनी बातें क्लियर है, क्योंकि हमने रियल इमेज और इन्वर्टेड इमेज हमेशा मिरर के सामने बनेगी, और इस साइड गंदे काम होते हैं, लेफ्ट में गंदे काम होते हैं, मतलब नेगेटिव है, और डाउनवर्ड भी है, तो रियल एंड इन्वर्टेड जो इमेज होगी उसकी हाइट कैसी आएगी, नेगेटिव आएगी। क्लियर है इतना।
और पोल और इमेज की दूरी को हम, क्योंकि ऑब्जेक्ट और पोल की दूरी को हम यू बोलते हैं, पोल और इमेज की दूरी को हम वी बोलते हैं, वी, वी। सारे डिस्टेंस पोल से ही मेजर करना है, पोल यहाँ पे ओरिजिन के जैसा है, ठीक है। तो पोल और इमेज की हॉरिजॉन्टल दूरी को हम वी बोलते हैं और वर्टिकल हाइट को हम क्या बोलते हैं, एच टू या आई, क्योंकि रियल एंड इन्वर्टेड उल्टी बनती है तो उसकी वर्टिकल हाइट एच टू या आई क्या होगी, नेगेटिव होगी। और क्योंकि वो पोल के सामने बन रहा है और लेफ्ट साइड में बन रहा है और लेफ्ट साइड में सारे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कैसे होते हैं, लेफ्ट साइड में नेगेटिव होते हैं, तो जो वी है, वी मतलब image horizontal distance, image horizontal distance वो भी कैसा है भैया, नेगेटिव है। क्लियर इतनी बातें पक्का? इमेज का हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी क्या है, नेगेटिव है, सामने बन रहा है और नीचे बन रहा है, इसलिए उसकी हाइट भी क्या है, नेगेटिव है। अब ज़रा समझो, अब ज़रा समझो एक बात, क्या है वो, वो एक बात, मान लो इमेज असली में नहीं बन रही, पीछे बन रही है, तो बैक में बन रही है, बैक में, ठीक है, ये बैक लिखा हुआ ही है हमने, इमेज पीछे बन रही है, तो इमेज जो पीछे बनेगी मतलब इमेज को तो ए डैश बी डैश बोल सकते हैं, ठीक है। तो इमेज देखो जब भी पीछे बनेगी तो वो बनेगी वर्चुअल एंड इरेक्ट, ठीक है। तो वर्चुअल एंड इरेक्ट जो है, अगर मैं यहाँ लिखूँ इसे ऐसे वर्चुअल एंड इरेक्ट, जैसे हमने यहाँ लिखा रियल एंड इन्वर्टेड, वो फ्रंट में बनेगी, उसकी हाइट क्या होगी, नेगेटिव होगी, और उसका इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा, नेगेटिव होगा। अब हम बात कर रहे हैं वर्चुअल एंड इरेक्ट की, ठीक है। तो वर्चुअल एंड इरेक्ट में क्या होगा, सिंपल सी बात है, देखो वर्चुअल एंड इरेक्ट ऊपर बन रहा है, जैसा ऑब्जेक्ट है वैसे ही वो है, ऑब्जेक्ट का हाइट पॉजिटिव था तो इसकी हाइट भी क्या होगी, पॉजिटिव होगी, तो मतलब यहाँ एच टू या सिंपल सी बात अगर आई बोले उसे, आई भी बोलते हैं बहुत सारी चीज़ों में बुक्स में, तो पॉजिटिव होगा। और क्योंकि वो बैक में बन रही तो पोल और उसकी दूरी मतलब वी भी पॉजिटिव होगा, क्योंकि पीछे, पीछे जो है सारे डिस्टेंस हॉरिजॉन्टल वाले क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, तो वी यहाँ पे भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो सिंपल सी बात यह है, आपको समझ में आ जानी चाहिए। क्लियर है इतना? मैं समअप कर लेता हूँ इसको, एक ही बार लिख देता हूँ, एक बार ये भी लिख लेना और एक बार बॉक्स बना के भी लिख लेना। तो मैं सिंपल ये कह रहा हूँ, ये सारी चीज़ें मैं बताना चाह रहा था वो क्या है, आप बस जोड़ते जाना चीज़ों को। बेसिक चीज़ें ये याद रखना कि ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट हमेशा कहाँ बनेगा, मिरर के फ्रंट में बनेगा, तो उसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है फ्रंट में क्योंकि लेफ्ट होता है तो नेगेटिव होगा, और वो हमेशा सीधा खड़ा जाए होगा तो उसकी हाइट क्या होगी, पॉजिटिव होगी। इमेज की बात करें, इमेज या प्रतिबिंब जो होता है, इमेज अगर रियल है या वर्चुअल है, तो सिंपल सी बात है यार, अगर इमेज रियल है तो इन्वर्टेड होगी, और अगर इमेज वर्चुअल है तो इरेक्ट होगी, ठीक है। इमेज अगर रियल है तो इन्वर्टेड होगी, उल्टी बनेगी, वर्चुअल है तो इरेक्ट बनेगी। अब सिंपल सी बात देखो, एक बात, रियल और इन्वर्टेड बनता है फ्रंट में, कहाँ बनता है? फ्रंट में। और वर्चुअल इरेक्ट बनेगा बैक में, कहाँ बनेगा? बैक में। ये कॉन्केव कॉन्वेक्स दोनों के लिए, ये बोथ कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों के लिए मिरर में है ना, कॉन्केव एंड कॉन्वेक्स दोनों के लिए है मिरर में, याद रखना। अब एक सिंपल सी बात है, इन्वर्टेड बन रहा सामने बन रहा तो इसका वी भी क्या होगा? नेगेटिव होगा, और उल्टा बन रहा है तो एच टू या आई भी क्या होगा? नेगेटिव होगा। बट अगर हम इरेक्ट या वर्चुअल की बात करें, पीछे बनेगा तो पीछे तो राइट साइड होती है, तो इमेज डिस्टेंस भी आया पॉजिटिव, और क्योंकि सीधा खड़ा होगा तो एच टू भी आएगा कितना? पॉजिटिव। ये आप याद रखेंगे जी, ठीक है, इतनी चीज़ें याद रखना। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इतनी सारी चीज़ें हो गई साइन कन्वेंशन में मिरर के। अब देखिए एक नई चीज़, क्या है वो नई चीज़, देखिए ज़रा। ये सारी चीज़ें बहुत बकवासें हो गई, अब इन सबको मिटाते हैं, थोड़ा सा क्लियर करते हैं। सर हम कैसे बनाएंगे, तो बेटर पहले पूरे देख लो, फिर अपने हिसाब से स्ट्रेटजी बनाओ कि नोट्स कैसे बनाएंगे। ऑब्जेक्ट को मारो गोली, ठीक है, ये सब मार दिया गोली। अब यहाँ बस पोल है, ठीक है। अब यहाँ देखो, यहाँ बनाया फोकस और यहाँ बनाया सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये पूरे उसका भाग है। सेंटर ऑफ कर्वेचर किसका होता है? जो हमारा SPHERICAL सरफेस थी। पोल यहाँ पे है, पोल यहाँ पे है, फोकस वहाँ पे है। पोल और फोकस की दूरी को बोलते हैं फोकल लेंथ, और पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर की दूरी को बोलते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ लिखेंगे कॉन्केव के लिए, कॉन्केव मिरर के लिए, कॉन्केव मिरर। देखो कॉन्केव मिरर में रियल रिफ्लेक्शन होता है, अपीयर रिफ्लेक्शन नहीं होता है, रियल रिफ्लेक्शन होता है। मतलब रियल रिफ्लेक्शन तो नहीं है, रिफ्लेक्शन दोनों में होता है। रियल कन्वर्जेंस बोल सकते हो या आप बोल सकते हो रियल इंटरसेक्शन होता है रेस का। कॉन्केव मिरर में रियल इंटरसेक्शन होता है रेस का। बताइए वो जो हमने करा था या नहीं करा था, ये रियल इंटरेक्शन होता है या नहीं होता? आपको ये पता है ऑब्जेक्ट रहता है, एक रे जाती है सही में कन्वर्ज होती है ना। कॉन्केव मतलब क्या होता है? जोड़ने वाला, मतलब कन्वर्ज, ये आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे रियल इंटरेक्शन होता है रे का, तो फोकस भी रियल होगा, रियल फोकस होगा, मतलब असली में इंटरेक्शन होता है, रियल फोकस होगा। और फोकस कौन सी साइड होगा? आप खुद ही देखो, कॉन्केव का फोकस होगा लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड होगा। लेफ्ट साइड मतलब नेगेटिव, नेगेटिव है तो भैया फोकल लेंथ भी क्या होगी? नेगेटिव होगी। तो focal length of concave, focal length of concave कैसी होती है? नेगेटिव होती है। फोकल लेंथ हमेशा हॉरिजॉन्टल ही होती है, वर्टिकल नहीं होती। फोकल लेंथ ऑफ कॉन्केव क्या होगी? नेगेटिव होगी। और अगर फोकल लेंथ कॉन्केव है तो radius of curvature focal length का दुगना होता है, तो radius of curvature of concave क्या होगा? नेगेटिव होगा। बट अब फोकस यहाँ पे एक ही होता है, यहाँ पे लेंस के जैसे दो फोकाई नहीं होते, एक ही होता है, ठीक है। तो कॉन्केव मिरर की इतनी बातें हैं। अब हम बात कर लेते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्वेक्स मिरर, कॉन्वेक्स मिरर, तो ज़रा मैं वो बताते चलूँ, उसके लिए थोड़ा यहाँ कॉन्वेक्स बना लेते हैं। इन सबको गोली मारो, यहाँ पे बनाएंगे कॉन्वेक्स। कॉन्वेक्स कैसे बनाएंगे सर? ऐसे बनाएंगे बेटा, ये कॉन्वेक्स हो गया, ठीक है बच्चे। ये इसका पोल है, यहाँ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट तो हमेशा यहीं रखना है ए बी, कोई रे आती भी है वो डाइवर्ज हो जाएगी ऐसे, तो पीछे अपीयर होगी मिलती हुई, एक तो ऐसी भी जा सकती है सीधी, ठीक है। तो कॉन्केव मिरर में क्या हो रहा है, no real interaction, virtual interaction हो रहा है, वर्चुअल या अपीयर इंट्रैक्शन हो रहा है, वर्चुअल या अपीयर इंटरेक्शन, I N T लिख लेता हूँ इंटरेक्शन को, ठीक है, जगह कम है। तो वर्चुअल या अपीयर इंटरेक्शन हो रहा है रे का। तो यार जो इसका फोकस होगा ना, फोकस, पोलर फोकस की दूरी फोकल लेंथ, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर की दूरी रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो देखो असली में थोड़ी मिल रहा है, तो फोकस ने क्या काम करा, कुछ नहीं मारी, झक मारी, तो रियल फोकस नहीं है। असली में फोकस कहाँ है, असली में कहाँ मिली, वो तो डाइवर्ट हो गई, डाइवर्ज हो गई, ठीक है। कॉन्वेक्स मिरर मतलब क्या होता है, डाइवर्ज होता है, असली में थोड़ी मिली, डाइवर्ज हुई, है ना, तीतर बीतर हो गई। तो virtual appear interaction of ray हुआ, ठीक है, मतलब असली में नहीं मिली। तो इसका मतलब इसका फोकस कैसा होगा, वर्चुअल फोकस होगा बच्चों। कैसा फोकस होगा, वर्चुअल फोकस। और वर्चुअल फोकस मतलब वो फोकस है कहाँ, कौन सी साइड है, राइट साइड है, राइट साइड है। और राइट साइड हॉरिजॉन्टली कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। कैसी होती है राइट साइड, पॉजिटिव होती है। तो मतलब यहाँ पे जो फोकल लेंथ होगी कॉन्वेक्स की, वो आप कैसे लोगे, क्योंकि असली में तो है नहीं, ऐसी अपीयर है, पीछे बन रही है तो पॉजिटिव होगी, और रेडियस इसका दुगना होता है, तो रेडियस ऑफ कॉन्वेक्स मिरर कितना होगा, वो भी होगा पॉजिटिव। तो ये आपको बातें याद रखनी है साइन कन्वेंशन में हमेशा ही। क्लियर है इतनी बातें, आप याद रखोगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा भलाई हो जाएगी। मैंने फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच के रिलेशन भी आप लोगों को लिखा रखी है, अगर आप वो याद रखेंगे तो कितना बढ़िया हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, अब हम थोड़ी बात करेंगे मिरर फार्मूले की। डेरिवेशन में स्पेशल वीडियो में कराऊंगा यहाँ पे, क्योंकि आप बड़ी क्लास में आ गए, अब आप पे डेरिवेशन तो इतनी आती नहीं है, आपको बड़ी बड़ी मछलियाँ मारनी है तो छोटी मछलियाँ को छोड़ लो। अगर आप वेजिटेरियन हो तो आटे की मछलियाँ बनाओ और उसको मारो, ठीक है। मछलियाँ तो मारनी है, ठीक है। यहाँ वेज नॉन वेज का चक्कर नहीं है, यहाँ सर्वाइवल का चक्कर है। सर्वाइवल नहीं सर, सर्वाइकल ज़रूर हो जाएगा हमें। चलो देखो बात करते हैं मिरर फार्मूला की। Mirror formula, mirror formula, mirror formula क्या है? It is a scalar relation, एक स्केलर रिलेशन है, यहाँ पे हमें उससे मतलब नहीं है, ठीक है। यहाँ डिस्प्लेसमेंट नहीं है, डिस्टेंस लेते हैं, हालांकि डिस्प्लेसमेंट ही है वो, बट डिस्टेंस लेते हैं। स्केलर रिलेशन है बिटवीन किस किस के बीच में, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इमेज डिस्टेंस और भैया आपका फोकल लेंथ, इनके बीच में डिस्टेंस है, रिलेशन है। रिलेशन क्या होती है, one upon focal length, one upon F कितना होता है, one upon V plus one upon U.
ऐसा तो होता ही है। अब यहाँ पे दो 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 तीन बातें याद रखनी है। This relation is without sign convention, this relation is without sign convention, ये रिलेशन में साइन कन्वेंशन यूज़ नहीं है, विदाउट साइन कन्वेंशन। मैं आपको साइन कन्वेंशन दोबारा दोबारा बताते चलूँ। साइन कन्वेंशन जब आप यहाँ पे लगाओगे तो यू तो ऑलवेज, यू क्या होगा, मतलब ऑब्जेक्ट का क्या होता है, यू ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हमेशा ही क्या लेना, नेगेटिव लेना, ठीक है। यह है साइन कन्वेंशन, आपको यूज़ करना है यहाँ पे, ठीक है। और एच वन क्या होती है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होती है, height of object, height of object, O B J object है, वो हमेशा ही आपके लोगे पॉजिटिव, ये तो हमेशा ही लगेगा, ऑलवेज, ऑलवेज या ऑलवेज लिख लो, है ना, ये हमेशा ही होगा। यू जो है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा नेगेटिव होगा, और एच वन क्या हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट है वो भी ऑलवेज क्या होगी, पॉजिटिव होगी। थोड़े वी की बात करते हैं। ये जो वी है दो तरीके से हो सकता है, रियल या वर्चुअल। दोबारा बता दूँ सर, आप बहुत टाइम वेस्ट करते हो बार बार बता के, तो एक ही बार तो पढ़ना है तुम्हें, बार बार नहीं, इसलिए बताता हूँ। तो रियल और वर्चुअल, इसमें भी दो एरो बनाए ऐसे। अब एक सिंपल सी बात है, अगर वी रियल है, रियल मतलब कहाँ बनेगा भैया, फ्रंट में बनेगा, फ्रंट में बनेगा तो वी क्या होगा, नेगेटिव, और एच टू, एच टू भी क्या होगा, नेगेटिव होगा, क्योंकि रियल इन्वर्टेड बनती है। दूसरा है वर्चुअल, वर्चुअल पीछे बनेगा तो वी होगा पॉजिटिव, और एच टू क्या होगा, एच टू, एच टू भी होगा पॉजिटिव। यहाँ प्लस प्लस है, यहाँ माइनस माइनस है। Focal length, focal length, focal length, focal length अगर हम देखें तो एक बार आएगी कॉन्वेक्स की और एक बार आएगी कॉन्केव की। देखो चाहे ज़मीन आसमान एक हो जाए वो बाद में बताऊंगा मैं। लेंस या मिरर हो, फोकल लेंथ कॉन्केव की हमेशा नेगेटिव होगी, फ्रंट में होती है, रियल फोकस होता है, और कॉन्वेक्स की होगी पॉजिटिव, क्योंकि पीछे बनता है अपीयर होता है। तो ये मिरर फार्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। मैं आपको एक और बात बता दूँ, क्योंकि सिंस फोकल लेंथ होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर का क्या, आधा, तो इसको ऐसे भी चेंज कर सकते हैं। तो इसे आर बाई टू लिखेंगे तो one upon focal length, focal length होती है R by two, R by two, ये बराबर आया one upon V plus one upon U. मैं फिर बता दूं यहाँ पे साइन कन्वेंशन लगे नहीं है, आपको लगाने हैं। तो टू जाएगा ऊपर तो ये बन जाएगा two by R, two by R कितने के बराबर है, one upon V plus one upon U. ये आपको पूरी चीज़ें याद रखनी है भैया, नहीं रखोगे याद कोई बात नहीं, आगे आपको रोना आएगा, ठीक है। ये चीज़ है भैया। अब देखो सिंपल सी बात है, मिरर फॉर्मूले के बाद यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो आप पे क्या है, तो वो चीज़ है आप पे मैग्नीफिकेशन। आप देखो मैग्नीफिकेशन में होता क्या है, आपने देखा होगा मैग्नीफिकेशन में क्या चीज़ होती है भैया। मैग्नीफिकेशन में मैग्नीफिकेशन, मैग्नीफिकेशन मतलब क्या होता है कि मैग्नीफिकेशन में मतलब ये होता क्या है कि ऑब्जेक्ट तो फिक्स हाइट का है, बट कभी कभार इमेज बनती है बड़ी और कभी कभार इमेज बनती है छोटी। जैसे कॉन्वेक्स मिरर में छोटी इमेज बनती है, बड़े से बड़े ट्रक, बड़े से बड़े एरोप्लेन आपके रियर व्यू मिरर में छोटे से दिखते हैं। कॉन्केव में ऐसा नहीं होता। कॉन्केव में जैसे ज्वेलरी स्टोर है तो वहाँ पे क्या होता है, छोटे से छोटे गहने भी क्या दिखते हैं, बड़े दिखते हैं। जैसे आप फ़ोन की दुकान में गए तो वहाँ शीशे ऐसे लगाए रहते हैं कि वहाँ पे डिस्प्ले में जो फ़ोन होता है वो बड़ा सा दिखता है, डिस्प्ले बहुत ब्राइट दिखती है, क्रिस्प दिखती है वो चीज़, ठीक है। तो मैग्नीफिकेशन क्या होता है, जनरली मैग्नीफिकेशन को हम एम से डिनोट करते हैं। एम क्या होता है, सिंपल सी बात है, एम होता है height of, height of image. पहला तो इसका यही है, height of image upon height of object. Image और ऑब्जेक्ट की हाइट का क्या है, रेशियो है। हाइट ऑफ इमेज को बोलते हैं H two, height of object को बोलते हैं एच वन, ठीक है। या भैया बहुत से तो आप में से बढ़िया हैं, इमेज को आई बोलते हैं और उसको ओ बोलते हैं। ये विदाउट साइन कन्वेंशन है, फिर मैं दोबारा बता दूँ, विदाउट साइन कन्वेंशन है। अभी मैं बता दूंगा कि यहाँ पे साइन क्या लगेंगे, है ना, न्यूमेरिकल करेंगे तब देखेंगे। विदाउट साइन कन्वेंशन, अभी इसमें साइन कन्वेंशन नहीं लगे हैं। चलो दूसरा फार्मूला क्या होता है मैग्नीफिकेशन का, सिंपल सी बात है, ये होता है image distance, image distance upon object distance, image distance upon object distance, ये चीज़ है। मतलब ये होता है वी बाई यू, बट क्योंकि वी यू हमेशा ही नेगेटिव रहेगा तो हम माइनस लिख सकते हैं यू, क्योंकि ऑलवेज नेगेटिव होगा, हमेशा ही क्या होगा, यू नेगेटिव होगा। अरे यू नेगेटिव नहीं होगा भैया, हमेशा फ्रंट में रखा जाएगा तो क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो मैग्नीफिकेशन का हमेशा फार्मूला ये हो जाता है माइनस वी बाई यू. पर आप याद रखेंगे कि ये माइनस किसके साथ का है, यू के साथ का है। अगर आपको इतनी चीज़ें लग गई हैं सही, तो मैं ज़रा आपको इसके साइन कन्वेंशन बताता हूँ कि मैग्नीफिकेशन में साइन कन्वेंशन कैसे लगाएंगे। तो मान लो जैसे आप पे कॉन्केव मिरर हो, कॉन्केव मिरर, यार कॉन्केव मिरर का केस कैसा है, कॉन्केव मिरर में तो इमेजेस जो होती हैं वो रियल भी बनती है और वर्चुअल भी बनती है, रियल भी बनती है साथ में वर्चुअल भी बनती है, दोनों तरह से इमेज बनती है, रियल भी बनती है और साथ में क्या बनती है, वर्चुअल भी बनती है। तो देखो कॉन्केव के केस में, किसके केस में, कॉन्केव के केस में, कॉन्केव कॉन्केव के केस में देखो क्या हुआ। कॉन्केव का केस बताना चाह रहा हूँ मैं आपको। कॉन्केव के केस में क्या हुआ, यहीं पे कॉन्केव का केस बता रहा हूँ मैं आपको, आप नीचे लिख देना, मैं सामने लिख रहा हूँ। कॉन्केव कॉन्केव के केस में पहले क्या हुआ, अगर रियल इमेजेस बनी, रियल इमेज क्या बनी, रियल इमेज, तो ज़रा मैं आपको बताना चाहूँ, रियल बनती है इन्वर्टेड, तो हाइट होगी भैया नेगेटिव, हाइट होगी नेगेटिव, ठीक है। और रियल है तो इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा, नेगेटिव होगा। इतनी आपको समझ में आ गई ना। इमेज डिस्टेंस भी क्या होगा, रियल में नेगेटिव होगा और हाइट भी क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो एम देखिए क्या बना, एम इसके केस में, हाइट के केस में H two by H one है और यहाँ पे विद साइन कन्वेंशन है, आप लोग लिख देना साइन कन्वेंशन के साथ। तो देखिए हाइट ऑब्जेक्ट की हमेशा ही पॉजिटिव रहती है, ये मैंने आपको बता रखा, और रियल के केस में ये आ जाएगा नेगेटिव, तो ये आ जाएगा minus H two by H one with sign convention, ये मैं आपको बताते चलूँ। अब साइन कन्वेंशन लग चुके हैं और यहाँ पे क्या होता है देखो, आपको पता है माइनस वी बाई यू होता है, हालांकि आपको पता ही है डिस्टेंस के टर्म में होता है minus V by U, U होता है नेगेटिव किसके साथ, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के साथ, क्योंकि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमेशा ही नेगेटिव होता है। बट क्योंकि रियल इमेज पढ़ रहे हैं और रियल इमेज में इमेज डिस्टेंस भी नेगेटिव होता है, तो यहाँ पे वी लिखा, यहाँ पे माइनस यू लिखा। अभी के लिए आप मॉड बना लो, है ना। ये है, ये वैसा वाला मॉडुलस नहीं है, अभी हम साइन नहीं लगा रहे, अभी बस हमें मैग्नीट्यूड से मतलब है। अब हम साइन भी लगा रहे हैं। देखो v क्योंकि रियल है, रियल के लिए नेगेटिव होगा तो नेगेटिव, और u तो होता ही नेगेटिव है, तो माइनस से माइनस कटा हुआ, यहाँ पे आ गया v बाई यू. तो रियल इमेज के लिए ये होगा भैया, ठीक है, याद रख लोगे, नहीं रखोगे तो क्या करूँ। इतना क्लियर है। मैग्नीफिकेशन कितना होगा, माइनस वी बाई यू होगा, उल्टा तो नहीं बता रखा, रियल इमेज है ना, एच टू माइनस होगा, एच वन ये होगा, ठीक है। एक मिनट, हाँ, इमेज मैग्नीफिकेशन, हाँ सही तो है, अरे माइनस वी बाई यू क्यों बता रहे हैं, एक मिनट, हाँ ऑब्जेक्ट तो नेगेटिव ही होगा, हाँ ठीक है, minus H two by H one, ठीक है, हाँ ठीक है, ये ठीक है। अब मान लो अगर वर्चुअल इमेज होती, क्या होती, यहीं पे देख लेते हैं जल्दी से। वर्चुअल इमेज होती कॉन्केव के केस में, ठीक है, तो क्या होता, एच टू हो जाता पॉजिटिव, वी हो जाता पॉजिटिव, ठीक है, एच टू पॉजिटिव हो जाता, ये पॉजिटिव आता, और वी होता कैसा पॉजिटिव, तो ये प्लस होता, ये माइनस होता, तो यहाँ प्लस ही होता, ये माइनस ही होता, और यहाँ पे आ जाता माइनस वी बाई यू. तो ये आप चीज़ें याद रखिएगा। अब ज़रा बात करते हैं किसकी, कॉन्केव मिरर हो गया, बात कर लेते हैं कॉन्वेक्स मिरर की। कॉन्वेक्स मिरर की, कॉन्वेक्स मिरर एक ही तरह की इमेज बनाता है, कैसी, वर्चुअल एंड इरेक्ट। वर्चुअल बनाएगा तो यार वी भी होगा पॉजिटिव और हाइट भी होगी पॉजिटिव, ठीक है। ऑब्जेक्ट का आपको पता ही है, यू हमेशा होता है नेगेटिव और वी, वी तो नहीं, एच वन, एच वन हमेशा होता है पॉजिटिव। अगर यहाँ मैग्नीफिकेशन देखें तो H two by H one होता है, अभी हम साइन नहीं लगा रहे, अब साइन लगाएंगे, एच टू हमेशा पॉजिटिव होगा तो प्लस एच टू, ऑब्जेक्ट भी हमेशा ऊपर रखा जाएगा तो ये होगा H two by H one. और मैग्नीफिकेशन अगर उसके टर्म्स में लिखें तो वी बाई माइनस यू होता है, क्योंकि वी भी क्या है यहाँ पे पॉजिटिव है, तो plus V by minus U हो जाएगा। तो ये आपको चीज़ें याद रखनी है। अब इसके बाद नेक्स्ट उसमें हम वो देखेंगे कि इमेजेस बनती कैसे हैं, फॉर्मेशन के लिए हमें क्या-क्या तरीके अपनाने चाहिए, ठीक है, गुड।